विस्तीज हेल्ट अन्वेल चनल में मैं कांचन ठोम्रे आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे सारे व्यूवर्ज एंड सारी सब्सक्राइबर को प्यार भरा नमश्कार आज एक टोपिक लेके आई हूं कि विस्तीज में या डिरेक्ट सेलिंग में टीम बनानी क्यों जरूरी है क्यों बनानी है organization क्यों बनानी है team आपको एक आसान example से मैं समझाना चाहती हूँ जो example आप आपने शायद कलिबार सुना भी होगा अभी देखो कि हम क्या करते हैं तो दिन भर क्या करते हैं job करते हैं या business करते हैं या आपके पास कुछ skill है तो उसके वज़े से काम करते हैं सही है तो हम क्या करते हैं कि work करते हैं काम करते हैं अभी इसको मैं एक example देती हूँ कि टीम बनानी क्यों जरूरी है देखो आप अकेले हो और आपने कुआ खोदने का तय किया और कुआ खोदने लगया कुआ खोदना अपने शुरू किया अभी मुझे बताओ कि ये कुआ कब खोद के पूरा होगा कब पानी मिलेगा कब पानी पियोगे साल भी लग सकता है दो साल भी लग सकता है तीन साल भी लग सकता है पता नहीं क्योंकि अकेले कर रहे हो और अकेले व्यक्ति के पास कितना समय होता है आठ से बारा बंटे का समय रहता है उसमें आप खाना खाओगे आठ गंटे की नीन निकालोगे है ना ठक जाओगे तो बैड जाओगे लेड जाओगे नीन भी लग जाएगी लेकिन अगर यही कुआ खोदने का काम अगर मान के चलो आपके पास पचास लोग है आपके पास सो लोग है आपके पास हजार लोग है आपके पास दस हजार लोग है है ना मिस आपके पास एक टीम है आपके पास एक और्गनाइजेशन है और आपके पास हत यार भी है और वो टूलोस के जरीए अब कुई खोदना शुरू करते हैं pública अभी मुझे बताइए कि एक कुई हजार लोगों के साथ शायद één दो काथ एक दिन में भी हो सकता है है कुई हुझा रोगों के साथ शायद एक दो दिन में या हफ़ते बर में हो सकता है, sot loggap के साथ, शायद दो-तीन मैने में हो सकता है इस कहने का मतलब क्या है कि अकेले काम करते रहोगे टीम नहीं बनाओगे तो क्या होगा की बहुत बड़ा काम नहीं कर पाओगे बहुत बड़ा काम करने के लिए हमेशा टीम की अवश्यक्ता रहती है हमेशा एक और्गनाइजिशन को बड़ा बनाना पड़ता है तो विस्टीज में भी अगर अकेले पर्चेसिंग करते रहोगे घर के लिए समान लेते रहोगे तो उतने ही फायदे मिलेंगे कितने मिलेंगे अगर तीन हजार आपको डिलर प्राइस पर मिलेगी कुछ आपको पाचवे में फ्री मिलेगी कुछ पैसे अकाउंट में आएंगे है ना तो ये क्या होगा अकेले का फायदा होगा क्योंकि आप अकेले हो आप कस्टमर हो या अकेले बिजनिस कर रहे हो लेकिन यही काम अपने चार लोगों से बात की, इसकी चर्चा की और अपने एक टीम बनाई तो कुवे जैसा ही यहाँ पे आप बहुत बड़ा काम कर जाओगे. बड़ी टीम बड़ा पैसा, बड़ा ओर्गनाईजेशन बड़ा पैसा, शुरू में काम जादा, बाद में काम कम पैसा जादा, शुरू में क्या होगा कि काम जादा पैसा कम, और आहिस्ता आहिस्ता क्या होगा, काम कम होता जाएगा, पैसा बढ़ता जाएगा, क्योंकि ओर् खोदेगी, तो अकेले काम करने से कोई काम बढ़ानी ही होता, तो इसलिए वेस्तीज में या डिरेक सेलिंग में आपको टीम बनाने की, और्गनाइजेशन बनाने की वहुत ज़्यादा जरूरत है, आशा है कि आपको टीम क्यों बनानी है, इसका थोड़ा सा आसान शब्दों में समझा होगा, तो अगर आपकी भी टीम आपको बढ़ानी है, आपको भी बड़ा और्गनाइजेशन खड़ा करना है, आपको कहीं तो शुरुआत करनी है, तो बिलकुल आप हमारे टीम के साथ रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, और अगर किसी और ने वीडियो ये भेजा ह तो उससे भी कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं, तो टीम बढ़ाने में ही, और्गनाइजेशन बढ़ा करने में ही समझधारी है, तो अकेले मत लड़ो, टीम बनाओ, तो यही है टीम का राज, विश यू वेल, थैंक यू सो मैच